Hello dear students, welcome to my channel BK Munna Lal. आज मैं आपको 10th English Supplementary का lesson 1 a triumph of surgery से करेक्टर ऑफ मिस्टर हेरियट का करेक्टर स्केच डिस्कस करने वाला हूँ। स्टूडेंट्स, यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो अवश्य कर लें, जिससे आप अपने क्लास से संबंधित आने वाले मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकें। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आइए शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 2 है। हमने इसमें एक करेक्टर पहले से, अ, दिया हुआ है, आप चैनल पर जाकर वहाँ पर देख सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन इस तरह से हो सकता है, draw a character sketch of mister Herriot. Mister Herriot का करेक्टर स्केच कीजिए, चरित्र चित्रण कीजिए। तो आंसर में हम लिख सकते हैं, नंबर 1 इंट्रोडक्शन से शुरू करते हैं। A triumph of surgery is a very interesting story written by James Herriot. शल्य चिकित्सा की विजय, इस पाठ का हिंदी अनुवाद है। शल्य चिकित्सा की एक विजय बहुत ही रुचकर पाठ है जो कि जेम्स हैरियट ने लिखा है। James Herriot is the narrator of the story. James Herriot ही माना लेखक ही इस कहानी का सूत्रधार है, व्याख्या करता है। He is a veterinary surgeon, वह एक पशु शल्य चिकित्सक है। वेटनरी ना पशु, सर्जन मीन्स चिकित्सक, शल्य चिकित्सक। Uh, he treats the fat and dull dog Turkey without any medicine. वह एक आलसी और मोटे कुत्ते जिसका नाम ट्रिकी था उसको बिना दवा के ट्रीट करता है, इलाज करता है। सेकेंड पॉइंट में हम लिख सकते हैं अ कैपेबल वेटनरी सर्जन, एक कुशल पशु शल्य चिकित्सक, एक कुशल पशु शल्य चिकित्सक। Mister Herriot was a capable veterinary surgeon. Mister Herriot एक कुशल पशु शल्य चिकित्सक थे। He showed his capabilities almost immediately when he advised Mrs. Pumphrey to put Turkey a strict diet after understanding his symptoms. उन्होंने टर्की के सिम्टम्स को समझ करके, लक्षणों को समझ करके उन्होंने अपनी जो एक वेटनरी डॉक्टर होने की योग्यताएं थी, तुरंत उन्होंने मिसेस पैम्फ्री को बताया कि वह टर्की की डाइट को स्ट्रिक्ट कर दें, माना बहुत ही सख्ती से, अ, उसकी डाइट खिलाने के लिए पालन करें, जो भी नियम वो बताएं, अर्थात डाइट पर विशेष ध्यान दें। सेकेंड पॉइंट में लिख सकते हैं an understanding and tactful person, एक समझदार और चतुर व्यक्ति। Mister Herriot was an understanding and tactful person. हाँ, मिस्टर हैरियट एक बहुत ही समझदार और चतुर व्यक्ति थे। He exactly knew how to How to free Turkey from the spoiling love of Pumphrey. वो अच्छी तरह से जानते थे कि टर्की को मिसेस पैम्फ्रे के बिगाड़ देने वाले प्यार से कैसे मुक्त किया जा सकता है, कैसे फ्री किया जा सकता है। सो वेरी टैक्टफुली, सो बहुत ही चतुराई से ही get Turkey out of Mrs Pumphrey's care to keep him away from her own pampering. इसलिए वह तुरंत टर्की को मिसेस पैम्फ्रे की देखभाल से अलग, उनके लाड़ प्यार से अलग करने के लिए उनको कहते हैं, उनको बताते हैं, उसके लाड़ प्यार से उसको अलग कर देते हैं बड़ी चतुराई से। फोर्थ पॉइंट में लिख सकते हैं, a man of common sense, सामान्य समझ के व्यक्ति। Mister Herriot was a man of common sense. Mister Herriot एक सामान्य समझ के व्यक्ति थे। He did not operate upon the dog unnecessarily. वह कुत्ते का अनावश्यक ऑपरेशन नहीं करते, but using his common sense, परंतु अपनी सामान्य समझ का प्रयोग करके he was able to get the little dog recovered and transform him into a lithe hare muscle animal. अपने कॉमन सेंस का प्रयोग करके वे छोटे कुत्ते को स्वस्थ करने और उसे एक लेदी कहते हैं फुर्तीला खरगोश के जैसा जानवर बनाने में, ट्रांसफॉर्म कहते हैं बदलने में सफल हो गए थे। कंक्लूजन हम लिख सकते हैं दस बी सी, इस प्रकार हम देखते हैं दैट कि Mister Herriot was a capable veterinary surgeon, एक कुशल शल्य चिकित्सक थे। He was also a tactful, wise and kind human being. वह एक बुद्धिमान, चतुर और उदार मानव थे। आशा स्टूडेंट ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.